हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, जी हाँ, यूपी ट्रिपल एस सी को जल्द एक और अधियाचन मिलेगा। जी हाँ, 211 नए पदों का सृजन गंगा एक्सप्रेस वे के लिए किया जाएगा। जल्द ही यूपी ट्रिपल एस सी आयोग को भेजा जाएगा प्रस्ताव। लेखाकार, COMPUTER OPERATOR, लेखपाल, जूनियर इंजीनियर आदि के पदों पर होगी भर्ती। ई गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना 200 से ज़्यादा पदों पर होगी भर्ती। तो चलिए देखते हैं क्या है पूरी खबर विस्तार से। अगर चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना के लिए 200 से ज़्यादा पदों पर होगी भर्ती। गंगा एक्सप्रेसवे जैसी मेगा परियोजना के लिए बड़ी तादाद में अभियंता, तहसीलदार, लेखपाल, लेखाकार, वन अधिकारी, COMPUTER OPERATOR की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए करीब 211 पदों का सृजन किया जाएगा। यह सभी कार्मिक यूपीडा को दिए जाएँगे। एक्सप्रेसवे के लिए यूपीडा को ग्राम सभा की जमीन भी मुफ्त में दी जाएगी। औद्योगिक विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव आलोक कुमार ने गुरुवार को आदेश जारी कर दिया। इसके मुताबिक वित्त, लेखा, राजस्व व अन्य क्षेत्र के कार्मिकों के लिए पदों का सृजन अलग-अलग प्रस्ताव के जरिए वित्त विभाग की सहमति से लिया जाएगा, किया जाएगा। एक्सप्रेसवे के हर पैकेज में चार-चार के हिसाब से 48 जूनियर इंजीनियर सिविल तैनात होंगे, 36 सहायक अभियंता, 16 अधिशासी अभियंता, 4 अधीक्षण अभियंता, 2 मुख्य अभियंता सिविल तैनात होंगे। परियोजना के संपूर्ण प्रबंधन नियंत्रण अधिकारी के तौर पे प्रमुख अभियंता बतौर वरिष्ठ महाप्रबंधक सिविल तैनात होगा। इसमें इसके अलावा 5 उप जिलाधिकारी, 12 तहसीलदार, 4 लेखपाल तैनात होंगे। यह सब जमीन अधिग्रहण का काम देखेंगे। 16 लेखाकार, 2 लेखा अधिकारी, एक वित्त अधिकारी मुख्यालय पर तैनात होंगे। यूटिलिटी शिफ्टिंग के दौरान पेड़ गिराने, उसके एवज में वृक्षारोपण व अन्य काम के लिए 12 FOREST डिप्टी रेंजर, उप वृक्षा अधिकारी, वृक्षारोपण अधिकारी, 2 क्षेत्रीय वनाधिकारी एवं एक सहायक वन संरक्षक तैनात होगा। इसके अलावा 46 COMPUTER OPERATOR, लिपिक व 50 अनुदेशक भी रखे जाएँगे। तो ये बड़ी खबर है आप सभी के लिए। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से इन सारे पदों का सृजन किया जाएगा। तो करीब दो सौ सोलह, दो सौ ग्यारह पदों के लिए आपको और भर्ती में मौका मिलेगा।
आप सभी को पता है कि गंगा एक्सप्रेसवे का निर्माण सबसे लंबा एक्सप्रेसवे अभी तक यह उत्तर प्रदेश का होगा, जो कि प्रयागराज से मेरठ तक के लिए जाएगा। तो ये अब तक की सबसे बड़ी ही जो है हाईवे परियोजना है, एक्सप्रेसवे परियोजना अभी तक इसका सबसे बड़ी परियोजना का रूप लेगा पूरे भारत में। तो ये रही आपकी इस बड़ी अपडेट भर्त नई भर्तियों से संबंधित। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।